ओम शांति। आज 20 जुलाई 2022 है। बाबा की श्रीमत हम ब्राह्मण बच्चों को मुरली के द्वारा प्राप्त होती है। जैसे आज की मुरली में भी बाबा ने कहा है कि श्रीमत पर ही हमारे कर्म श्रेष्ठ होंगे और हमें इस बात का अटेंशन रखना है कि कर्म भ्रष्ट हम ना बने। तो एक सरल युक्ति अपने कर्मों को श्रेष्ठ करके श्रीमत पर चलने की और कर्म भ्रष्ट होने से बचने की आज बाबा हमें अव्यक्त इशारों के रूप से भी बता रहे हैं। आइए जानते हैं आज के 20 तारीख के बाबा के Avyakt Ishare. जो भी कर्म करो तो कर्म के पहले, बोल के पहले, संकल्प के पहले चेक करो कि यह ब्रह्मा बाप समान है। फिर संकल्प को स्वरूप में लाओ, बोल को मुख से बोलो, कर्म को कर्मेंद्रियों से करो। ऐसे नहीं कि सोचा तो नहीं था लेकिन हो गया। ब्रह्मा बाप की विशेषता विशेष यही है, जो सोचा वह किया, जो कहा वह किया। ऐसे फॉलो फादर करने वाले ही ब्रह्मचारी हैं। जैसे बच्चा जब स्कूल में जाता है पढ़ाई पढ़ने के लिए तो उसको टीचर टेक्स्ट बुक से पढ़ाता है। तो टीचर हमारे शिव बाबा हैं, टेक्स्ट बुक हमारी मुरली है। लेकिन अगर बच्चे को एक्स्ट्रा प्रैक्टिस करनी हो, टेक्स्ट बुक से भी अलावा अगर और गहराई से चीज़ों को जानना हो और प्रैक्टिस करनी हो, तो वो रेफरेंस बुक यूज़ करता है। ऐसे ही हमारे सामने ब्रह्मा बाबा का जीवन, ब्रह्मा बाबा के चरित्र रेफरेंस बुक है। हर श्रीमत जो बाबा ने हमें मुरली के द्वारा दी है वो ब्रह्मा बाबा ने अपने जीवन में उतारी है। इसलिए अगर हमें कोई भी बात समझने में या उसको जीवन में धारण करने में कोई भी कंफ्यूजन वैसे तो नहीं आ सकता, ब्राह्मण बच्चे ज्ञानी तो आत्मा है, लेकिन फिर भी बाबा ने हमें सहयोग देने के लिए ब्रह्मा बाबा का जीवन हमारे सामने एग्जाम्पल रखा है। कोई भी संकल्प में अगर प्रश्न उठता है कि ये संकल्प श्रीमत अनुसार है, श्रेष्ठ है या नहीं, तो बाबा ने कहा पहले ब्रह्मा बाप के संकल्प से वेरीफाई कराओ। ब्रह्मा बाबा का जीवन तो हर ब्राह्मण आत्मा के सामने स्पष्ट है।
विशेष रूप से उन आत्माओं के सामने जिन्होंने ब्रह्मा बाबा के संपूर्ण बनने के बाद जन्म लिया। उन्होंने तो बाबा के आदि से लेकर के अंत तक के सारे अनुभव जाने हैं, सुने हैं। संपूर्ण ब्रह्मा द्वारा ही, संकल्प शक्ति से ही उनका जन्म हुआ है। ऐसे ही अपने हर संकल्प, हर बोल और हर कर्म को करने से पहले अगर हम श्रीमत को अर्थात मुरली को समझ में समझकर ध्यान में रखकर और ब्रह्मा बाबा के जीवन को भी उससे भी वेरीफाई करा के करें तो हम हमेशा ही श्रेष्ठ कर्म करते रहेंगे और कर्म भ्रष्ट बनने से या गिरती कला में आने से हम बच सकते हैं। तो ये सावधानी, ये शिक्षा आज हम सभी ध्यान पर रखेंगे और अपने कर्मों के खाते को बढ़ाते जाएंगे। ओम शांति।